हेलो फ्रेंट्स हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है ये है हमारा हीरो प्लेजर और आज हम इसके फ्रंट ब्रेक शू और ब्रेक केबल चेंज करेंगे देखिए जाम हो गया है दबाने के बाद वही पर अटक जाता है और बहुत ही हार्ड है हमारे यहां ओरीडनल पार्ट्स इजीली अवेलेबल नहीं है यह लोकल ब्रांड है लेकिन काम चल जाता है यह दोनों लोकल है दोनों मिला के मुझे अल्मोस्ट दो सो रुपय में मिले ओरिडनल मेंगा आएगा लेकिन बहुत अच्छी क्वालिटी वाला आएगा तो इसके लिए हमें सबसे पहले दोनों मिरर निकालने होंगे यह फैरिंग निकालने के लिए एक दो तीन और चार यह चार और आगे एक स्कुरू आता है लेकिन हमने निकाल दिया है वो निकाल के फैरिंग निकालना पड़ेगा फिर यहां से केबल निकालना पड़ेगा और फ्रंट पैनल को भी खोलना पड़ेगा फ्रेंट पेनल के लिए ये सारे स्क्रू होते हैं एक दो तीन और वो साइड पे तीन छे आगे होते हैं लेकिन हमने नहीं लगाए हैं और वील भी खोलना पड़ेगा तो चलिए शुरू करते हैं अभी हमने फैरिंग खोल दिया है और देखे पुराने वायर के कंडिशन कितनी खराब है अंदर बहुत ज्यादा रस्ट हो चुका है और ये लिवर भी जाम है नीचे से हमने ब्रेक केबल खोल दिया है आसान है ये वाले नट को ओपन करने के बाद खुल जाता है और यहां से हमने पीछे खीच लिया है देखे बहुत ही हाड हो चुका है अभी यहां से निकालेंगे हम पुराना केबल उसके बाद नया केबल यहां से लगाएंगे और उसके बाद फ्रेंट पैनल को खोलेंगे केबल इतनी बुरी तरह से जाम था कि यहां से खीच के नहीं निकल रहा था तो हमें लिवर खोल के निकालना पड़ा अब आगे का रास्ता तो हमें आसान लगता है बीना फ्रंट पेनल खोले मैं ट्राइ कर रहा हूं नया केबल यहां पे लगा दूँगा टेपिंग करके और नीचे से खीच लूँगा तो पुराने केबल की जगा पे ही नया केबल आ जाएगा हमने पुराने केबल और नये केबल के बीच में बहुत सारी टेप लगा दी है और अब हम नीचे से खीच के ही नए केबल को लगा देंगे पुराने केबल की जगा पे फ्रेंट पेनल को खोलना नहीं पड़ेगा देखिए हमने नए केबल बहुत आसानी से लगा दिया लगबग आदे गंटे का टाइम बचा लिया फ्रेंट पेनल ना खोलने के बज़ा से यह है पुराना केबल और अब हम यहाँ पे लगाएंगे और ब्रेक लिवर भी लगाएंगे और एक टिप किसी भी पुरानी गाड़ी के कोई भी स्क्रू या नट बोल्ट खोलो वो रस्टेड ही होंगे तो उसके बाद उसको थोड़ा से ग्रीस लगा के फिर से लगाना ताकि अगली बार खोलने में आसानी रहे अब हम यहां पे लिवर लगाएंगे यह वायर लगाएंगे और फेरिंग को फिक्स करेंगे फाइनली हमारा लिवर लग चुका है अपनी जगह पे और बहुत ही स्मूध है अब हम फैरिंग और मीरर को फिक्स करेंगे उसके बाद जो भी नीचे का काम है वो सब करेंगे उपर का सारा कम हमारा कंप्लिट हो चुका है अब हम ये वाला नट खोल के आगे का वील खोलेंगे और ब्रेक्शू चेंज करेंगे ड्रम हमने खोल दिया है इसकी हालत अच्छी नहीं है इसको हम क्लीन करेंगे ये नए वाले ब्रेक्शू और ये पुराने वाले और जब भी आप ब्रेक्शू चेंज करो तो यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगा पे ग्रीस लगाओ ताकि ब्रेकिंग अच्छे से हो और ये वाले मेन एक्सेल पे भी थोड़ा सा ग्रीस लगा दीजिए फाइनली हमारी गाड़ी रोड पर चलने के लिए रेडी है और रोड पर निकालने से पहले एक बार इसको देख लो कि वील का रोटेशन अच्छे से हो रहा है या नहीं तो इस तरह से आप अपने घर पे भी ब्रेक का सर्वीसिंग कर सकते हैं वीडियो में दिखता है उतना आसान भी नहीं है और जितना मुश्किल आप समते हो उतना मुश्किल भी नहीं है वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे जैहिन टार स्वींग को लिए लघए जवाद आपका दोसे को दितना आसान भी नहीं है